आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
इस क्वेश्चन में हमें दिया है कि चित्र में वैद्युत क्षेत्र ई बराबर क्या है, टू एक्स आई, आई मतलब कि एक्स दिशा में हमारा वैद्युत क्षेत्र है, से प्रदर्शित है। घन से बद्ध वैद्युत फ्लक्स तथा उसके भीतर आवेश का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ से हमारे पास एक घन दिया हुआ है जिसकी लंब भुजा क्या है, ए है, ठीक। अब हमें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि वैद्युत क्षेत्र की जो दिशा है क्या है, एक्स दिशा में है। तो वैद्युत क्षेत्र हमारा किस दिशा में है, हमारा ई बराबर क्या है, टू एक्स आई, मतलब कि आई क्या होता है हमारा एक्स दिशा में होता है। तो ऐसे देखिए हमारा वैद्युत क्षेत्र इस दिशा में है, वैद्युत क्षेत्र की दिशा हमारा एक्स दिशा में, उसकी वैल्यू क्या है, ई बराबर टू एक्स आई कैप, मतलब कि आई मतलब क्या होता है, हमारा जो वैद्युत क्षेत्र है वो एक्स दिशा में है। अब क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि वैद्युत फ्लक्स तथा उसके भीतर आवेश का मान ज्ञात कीजिए। अब किसी भी बद्ध परिपथ से जो वैद्युत फ्लक्स का मान होता है वो क्या होता है हमारा ई डॉट डी ए के बराबर, ठीक। यहाँ से हम देखेंगे ई और डी ए के बीच में हमारा कोण क्या होना चाहिए, नब्बे डिग्री, जीरो डिग्री होना चाहिए, तभी हमारा फ्लक्स आएगा। तो यहाँ से देखेंगे फाई की वैल्यू हमारे पास आ गई ई, ई की वैल्यू क्वेश्चन में भी गिवन है टू एक्स आई, तो टू रखेंगे एक्स रखेंगे, आई क्या है हमारी दिशा है तो उसकी कोई जरूरत नहीं है, डी ए। अब इस घन का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा वो हमें निकालना है। तो पता है कि अगर घन है उसकी भुजा ए है तो इसका क्षेत्रफल क्या होता है, घन का क्षेत्रफल हमारा ए क्यूब हो जाता है अगर उसकी भुजा हमें पता है। तो फ्लक्स क्या हो जाएगा हमारा इस क्षेत्र घन के क्षेत्रफल और इंटू वैद्युत क्षेत्र के गुणनफल के बराबर होता है। तो यहाँ से देखा क्षेत्रफल क्या हो जाएगा इस घन का ए क्यूब, अगर भुजा हमें ए गिवन है तो इस घन का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा हमारा ए क्यूब हो जाएगा। वैद्युत क्षेत्र क्या है हमारा टू एक्स आई, तो आई हमारी दिशा होगी तो वैद्युत क्षेत्र का परिमाण क्या हो गया टू एक्स के बराबर। तो इस फ्लक्स से मतलब इस घन से कितना फ्लक्स आएगा उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी टू एक्स ए क्यूब, ये हमारा क्या हो गया वैद्युत फ्लक्स की वैल्यू आ गई, ठीक। एक्स हमारा क्या है वैद्युत क्षेत्र, एक्स क्या है वैद्युत क्षेत्र मतलब कि नियत नहीं है, एक्स में डिपेंड करा, जैसे जैसे एक्स में दिशा हम बढ़ाते जाएंगे हमारा वैद्युत क्षेत्र क्या हो जाएगा परिवर्ती हो जाएगा। अगर वैद्युत क्षेत्र परिवर्ती होगा तो हमें पता है कि क्या मिलेगा, हमें फ्लक्स मिलेगा, और फ्लक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी ई डॉट डी ए की। अब ई की वैल्यू क्या है क्वेश्चन में टू एक्स हमने रखा, डी ए क्षेत्रफल क्या हो जाएगा ए क्यूब, तो हमारा जो फ्लक्स हो जाएगा इस पूरे घन से उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी टू एक्स ए क्यूब। अच्छा ये फ्लक्स क्या है, इस घन से निकलने वाले वैद्युत फ्लक्स की है वैल्यू, ठीक। अब ये हमारे पहले पार्ट का आंसर आ गया कि जो हमसे फ्लक्स पूछा गया था, तो हमारा पहले पार्ट का आंसर ये हो गया। दूसरा हमें क्या बताना था कि उसके भीतर आवेश का मान ज्ञात कीजिए। अब मान लेते हैं कि इस वैद्युत फ्लक्स इस परिपथ के अंदर, इस पूरे घन के अंदर एक हमने आवेश रखा क्यू रख दिया, ठीक। इसे क्यू का मान ज्ञात करना है। अब गौस की प्रमेय क्या कहती है, किसी भी बद्ध पृष्ठ के अंदर जो फ्लक्स होता है वो किसके बराबर होता है, उस पृष्ठ के अंदर आवेश अपॉन एप्सिलॉन नॉट के बराबर होता है। तो इस पृष्ठ के अंदर ये पूरा हमारा क्या है, हम घन को मान लिए एक हमारा पृष्ठ है, ठीक, उसके अंदर आवेश क्या है क्यू है, अपॉन एप्सिलॉन नॉट का रेशियो क्या हमारा कहलाता है फ्लक्स। अब फ्लक्स तो हमने पहले से निकाल लिया क्या है टू एक्स ए क्यूब, तो ऐसे देखेंगे टू एक्स ए क्यूब बराबर किसके हो जाएगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट के। तो यहाँ से देखेंगे कि क्यू की वैल्यू यहाँ से हमें निकालनी थी, तो क्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी, क्यू बराबर आ जाएगा हमारा टू A cube x epsilon naught, ये हमारा क्या आ गया, क्यू की वैल्यू आ गई। तो क्यू हमारा क्या है, उस पर, उस परिपथ या फिर बद्ध घन के अंदर क्या है हमारा आवेश की वैल्यू। इस आवेश के कारण जो फ्लक्स आएगा यही फ्लक्स हमारा आएगा टू एक्स ए क्यूब। ये हमारा क्या हो जाएगा, क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। हमेशा याद रखिए कि जो गौस की थ्योरम क्या कहती है, किसी भी बद्ध परिपथ के अंदर अगर आवेश क्यू रखा है तो उस परिपथ से हमारा जो फ्लक्स होगा उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, बद्ध फ्लक्स होगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. क्यू क्या होता है, उस परिपथ के अंदर रखा आवेश। हमने माना कि ये इस परिपथ के अंदर आवेश क्या है, क्यू है, तो क्यू हमारा हो गया क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट के बराबर हमारा फ्लक्स आ जाएगा। फ्लक्स हमने पहले निकाल लिया ई डॉट डी ए से। इस बद्ध पृष्ठ मतलब कि इस घनाभ से जो फ्लक्स निकलेगा उसकी वैल्यू क्या थी, टू एक्स ए क्यूब। दोनों को बराबर कर दिया तो यहाँ से हमें क्यू की वैल्यू मिल गई, यही हमारा आंसर हो जाएगा। Thank you. अगर इसका हम मात्रक देखें तो इसका मात्रक क्या होता है, अगर ये आवेश है तो इसका मात्रक क्या हो जाएगा हमारा, कूलाम हो जाएगा। और वैद्युत फ्लक्स का मात्रक क्या होता है हमारा, वैद्युत फ्लक्स का मात्रक हमारा होता है वाट मीटर। इसको मात्रक भी लिख देंगे, क्या होता है, वाट मीटर। ये हमारा वैद्युत फ्लक्स हो गया, यही हमारा आंसर हो जाएगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।